हेलो वरेवन विल्कम यूओ लिट लोकेसर अलिम्टेट स्टडी जोन प्यारे बच्चो सभी का स्वागत है मेरे इस चैनल पे और आज हम यहां पर स्टार्ट करने जाने वाले हैं अभ्यास प्रश्ण पत्र क्रमांग 2022 प्रश्ण पत्र 2022 तेस और जिसका की हम सेट सी आपके क्लास 12 का मैथमेटिक से बहुत ही जल्दी आपका जो मैट्स का पेपर होने वाला है उसकी त्यारी के लिए आए करते हैं सेट सी क्लास 12 का तो वीडियो को आंगे बढ़ाने के पहले प्लीज मेरा कॉन्फिडेंस और मुझे मोटिवेशन देने के लिए आप लोग प्लीज कर दें और अपने फ्रेंड्स को वीडियो को शेयर कर दीजे बहुत सारे स्टूडेंट वीडियो देखतो रहें परन्तु लाइक और शेयर नहीं करते हैं ओके आपका मोटिवेशन ही हमें प्रिरित करता है कि ऐसे हम वीडियो बनाएं आपके लिए अपना समय निकालें आपको बताना है कि यह कैसा संबंद है तो 1-1-2-2-3-3 है तो स्वतुलत हो गया है और 1-2 है और 2-3 है देखिए यहाँ पर स्वतुलत है और 1-2-2-3 होने के बाद यह 1-3 की प्यार एक्जिस्ट यहाँ पर नहीं कर रहे हैं इसका मतलब यह संक्रमक नहीं है तो इसका आंसर होगा केवल सवतुल तो ये किस प्रकार का संबंध है केवल सवतुल प्रकार का संबंध है चलिए अगले क्वेशन की और चलते हैं अगला क्वेशन क्या कह रहा है अगला क्वेशन कह रहा है यदि A equal to 1, 2, 3 है तो अवेव 1, 2 वाले तुलता संबंधों की संख्या लिखनी है तो देखिए ऐसा question मैंने आपको कई बार कराया है और इस तरीके के question को अपन ने कई बार कर लिया है चलिए एक बार और आ गया है तो एक बार और इस question को अपन कर लेते हैं देखते हैं कि इस question को हम कैसे solve कर पाएंगे तो यह मेरे पास सवाल आ चुका है आपका तो आईए इसको हम हल करते हैं क्या कहा जा रहा है कहा जा रहा है कि आपको बताना है कि यदि A equals to 1, 2, 3 है तो अब यह 1, 2 वाले तुलिता समंधों की संख्या लिखनी है चलिए तो बनाते हैं हम अब यह 1, 2 वाले तुलिता समंध तो मैंने ले लिया R equals to देखी तुलिता लिखना है तो 1, 1 भी होगा ओके 2, 2 भी होगा और 3, 3 भी होगा औके, क्योंकि सवतलितो होना पड़ेगा तुलिता के लिए, दूसरा क्या होता? सम्मित तो अगर 1, 2 है तो 2, 1 भी होना चाहिए औके, 1, 2 है और 2, 1 भी होना चाहिए अब इसके बाद में आपके पास में क्या कहारा है कि इसके बाद में आपको یہ संक्रमक भी होना चाहिए ठीक है ना तो संक्रमक में देखिए कहां पर ये चीज हो रही है कहां पर संक्रमक ये है कि नहीं है उके ये संक्रमक है या नहीं है तो 1,2 2,2 पेर कर जाएगा ठीक है बिल्कुल सही है कोई दिक्कत नहीं है I think कि संक्रमक लग राया मेरे को हैना भिल्कुल सही तो यह संक्रमक भी है तो एक तो संथ संबंध यही हो गया तो मतलब पहला संबंध यही हो गया अब दूसरा देखते हैं कि दूसरा जो संक्रमक संबंध है वो क्या बनेगाed आर इक्वल्स टू इतने को तो रखी दीजिए सो 1,1 2,2 3,3 और 1,2 एंड 2,1 ये हो गया ठीक है न अब इसके बाद ले लिजे आप 1,3 ले लिजे तो क्या होगा 3,1 भी होना चाहिए 3,1 भी होना चाहिए अब देखें ध्यान से यहां पर 2,1 है और 1,3 है मतलब 2,1 एंड 1,3 तो 1,1 की पैरिंग हो गई तो क्या होना चाहिए इसको संक्रमक होनी के लिए 2 और 3 होना चाहिए और 2 और 3 क्योंकि सम्मित भी है तो 3 और 2 को भी अपने साथ में ले करके आएगा तो एक संबंद यह बनेगा आप ध्यान से दीखें किसमें कितने आवयाव हैं 1,2,3,4,5,6,7,8,9 पूरे के पूरे आवयाव हो चुकि है मतलब दूसरा सेट यह बन चुक है तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा जो इसमें आउटपूट आता है वह कितने से कितने जीरो से लेके पाई के बीच में आता है याने वने 80 डिगरी से अब यह कितना है अब देखे और यह कितना हो जागा से एकल टू कॉस इनवर्ट गतना होता है मैने स्कॉस थीट है ठेका न आ आ चुका है यह आ चुका है cos inverse इसे लिख सकता हूं मैं minus और cos pi by 6 कितना होता है cos pi by 6 that is equal to cos 30 degree and cos 30 degree is equals to होता है कितना root 3 by 2 है नगा so minus root 3 by 2 अब आप जानते हैं कि जो formula होता है that is equal to cos inverse minus x का formula है ना मैं यहाँ पर लिख देता हूं इस formula के क्या होता है formula cos inverse minus x का formula जो हुआ करता है तो जो formula है cos inverse minus x equals to pi minus cos inverse x यह formula हुआ करता है cos inverse minus x equals to pi minus cos inverse x तो इस तरीके से हम यह formula यहाँ पर apply कर दें तो cos inverse minus x equals to pi minus तो यह कितना बन जाएगा अपने पास में? यह बन जाएगा that is equals to pi minus cos inverse x यानी की root 3 by 2 that is equals to pi minus pi by 6 तो कितना हो जाएगा? अंसर हो जाएगा इसका 5 pi by 6 तो correct answer इसका बनेगा 5 pi by 6 तो done यह भी हो गया अगला कहा रहा है aij m cross 1 तो देखे m cross 1 मतलब इसमें कितने स्थम्भ है? एक स्थम्भ है column आवियू तो यह क्या होगा? स्थम्भ आवियू होगा done एक विशम सम्मित आवियू के विकर्ण का प्रतेक आवियव क्या होता? विशम सम्मित आवियू आप जानते हो ना इस तरीके से जो आवियू बनता है जिसका प्रतेक विकर्ण का आवियव क्या होता? सुन्न होता है और यह अगर a है तो यह क्या होता? minus a मतलब इसकी property क्या होती है? aji is equal to minus of aij यह property होती है चलिए अगला question दिखे X की power 6 का X की power 3 के sub 1 Orlando Yellow남 का आपको निकालना है तो X की power 6 का X की power 3 के sub 1 Orlando Australian subject मतलब क्या करना है आपन को देखो समझो इस चीज को आपको करना है X की power 6 का अव कलन गुणंतुड मतलब d of x की power 6 d of x की power 6 with d x की power 3 यह निकालना है आपको तो ऐसा function आपने पढ़ा है कि अगर आपको dy1 upon dy2 करना पड़े तो क्या करते हैं dy1 by dx divided by dy2 by dx हमको करना पड़ता है न तो यहाँ पर क्या हो जाएगा dx की power 6 upon dx कर देंगे और यहाँ पर dx cube upon क्या कर देंगे dx कर देंगे तो कितना हो जाएगा ओपर 6 x की power 5 और नीचे कितना हो जाएगा 3 x square तो यह कट गया 2 आ गया और x की power कितना बज़ गया 3 बज़ गया 5 में से 2 गया 3 तो correct answer 2 x की power 3 ओके यस यह हो गया चलिए अगला question है कि if cos inverse sin of x then the value of f dash x की value आपको पूछी की तो ध्यान से देखिए इसको कैसे करेंगे आपके पास में क्या है cos inverse sin x को क्या लिख सकते है cos of pi by 2 minus x अब यह इसके principle domain में तो cos inverse से cos हट जाएगा के वल आपके पास में क्या बचेगा pi by 2 minus x बचेगा अब आपको इसका अवकलन करना है यह देखिए f dash x पूछा गया मतलब यह जो is का अवकलन तो pi by 2 का कितना हो जाएगा 0 और x minus x का कितना हो जाएगा minus 1 तो correct answer इसका कितना बनेगा minus 1 बनेगा अचलिए अवकल समी करन d by dx equal to 4 का हल क्या होगा अवकल समी करन d by dx equal to 4 देखो वेसे भी दिमाग लगा हो तो इसका हल होगा 4x plus c है ना सामने मलब कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं 4x plus c और बाकी solve करना हो तो कोई दिक्कत नहीं है बन जाएगा लिए solve कर लेते हैं d by dx is equal to 4 है so dy is equal to कितना हो गया 4 dx समा कलन कर दो तो dy का इतना हो गया 4 हो गया इसका हो गया 4x और साथ में c आता है चलिए ओके अरे भाई कहां चला गया यह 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 देखे हमें क्या है इसका हमें समा कलन गुडांग पुछा गया है 1-y square dx by dy plus yx equals to ay तो सबसे पहले यह समझो कि यह जो फलन है ओके इसमें y square नीचे है है ना तो इसमें आप 1 by y square का भाग दे दो 1-y square का भाग दे दो कैसे लिखा हुआ पहले इसको लिखलो अच्छे से 1-y square dx by dy plus yx equals to ay ठीक है ना अगर मैं 1 by y square का डिवाइड करता हूं dx by dy so कितना हो गया y upon 1-y square अब problem देखो यहाँ पे क्या हो रही है problem यहाँ पे यह है कि आपके पास में अगर dx by dy लेते हो तो उपर आपके पास x आना चाहिए यहाँ पे इधर पे क्या आना चाहिए x आना चाहिए बट यहाँ पे क्या रहा y आ रहा मतलब यह जो format है यह हमको support नहीं कर रही है तो फिर क्या करूँ मैं इसके लिए मैं कुछ दूसरा तरीका लगाता हूं मैं क्या करूँगा देखो यह question अपने पास में है मैं सबसे पहले y का डिवाइट करूँगा तो यह दी मैंने y का डिवाइट कर दिया तो क्या हो जाएगा 1-y square dx by dy प्लस yx है call to ay है मैंने इधर भी y का डिवाइट कर दिया मैंने इधर भी y का डिवाइट कर दिया ठीक है आप चाहो तो इसको थोड़ा सा तोड़ भी सकते हो ठीक ना बट आई थिंक इसको कुछ फायदा मिलेगा नहीं तोड़ने को तो अभी मत तोड़ो डी एक्स बैडी वाई है अब हमारी कोशिश यह है कि हम इसको डी वाई डी एक्स में पलट दें चलो कोशिश कर सकते हैं करते हैं कोशिश तो मैं क्या करता हूं मैं इसको डी वाई डी एक्स में पलटने के लिए इसको डी वाई डी एक्स को केला रखता हूं तो वन माइनस वाई स्क्वेर अपॉन वा y equals to, कितना हो जाएगा है हमारे पास में, यह हमारे पास में हो गया, a minus x, okay, a minus x, ठीक है, बहुत बढ़िया, अब यदि मैं इसको यहां ले जाता हूँ, इसको यह दि मैं यहां ले जाऊँ, डीवबए डी-एक्स, a minus x के साथ, so, डीवबए डी-एक्स into a minus x, ठीक ना, इस कोल्स टू, डी एक कोल्स टू कितना बच जाएगा, 1 minus y square upon y, ठीक है, 1 minus y square upon y, अच्छा, एक चीज़ यह देखो, सबसे पहली बात थी, कि यहां पर यह जो फलन है, यह y की power में आपको 2 दे रहा है, तो यहां पर अब समा कलन गुणांक, इसमें बोला तो गया है, बट क्या यह linear है, यह मेरे को linear नहीं दिखरा है, मतलब रैखिक समीकन यह मेरे को कहीं से कहीं तक यह देखनी रहा है, है ना यह समी करन जो है मेरे कोई रेखिक नहीं दिख रहा पहली एक बात तो यह है छली फिर भी थोड़ा इसको आंगे बढ़ाते हैं देखते हैं जितना हो सकता है solve करेंगे हम लोग a-x equal to 1 upon y minus y ठीक है अब जो हमारे पास form होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं देखो आप जो हमारे पास form हुआ करते हैं linear differential equation के वो होते हैं d by dx plus py equal to q एक form तो यह होता है और दूसरा होता है d by dy plus p x equals to q दूसरा form यह हुआ करता है ठीक ना तो dx by dy plus p x equals to q तो dx by dy plus p x equals to q और यहाँ पर कितना है उपर वाले में d by dx plus py equal to q दूसरा यह वाले structure है ओकी तो देखी यहाँ पर actually कौन सा format लगने वाला है यहाँ पर जो है हमारे पास में यह format हम बड़े आसानी से लगा सकते हैं और थोड़ा सा मैंने इस question को बड़ा कर दिया I don't know साय थोड़ा सा दिमाग stagnant हो गया यहाँ पर इस वज़े से ऐसा हो गया तो इसको तो हम इतना कुछ करने की जरूरत नहीं है मतलब इस question में यह आराम से solve हो रहा आप कैसे हो रहा देख लो भाई का solution में कर देता हूँ आपको केवल क्या निकालना है आई एफ निकालना है ठीक ना तो कौन सी format लग रही है format मैं आपको यहां लिखके बता देता हूं कि format यहां पर लगेगी डीव अब यहां पर सुरी डी एक्स बाई डी वाई प्लस पी एक्स इक्वल्स टू क्यू हां तो यह बड़े आराम से हो जाएगा आप क्या कीजिए यहां पर कि वन माइनस वाई स्क्वार का पूरे में डिवाइड कर दू तो यह कितना बनेंगे आप कि एक्स प्लस ऐगा अपॉं जून चुक वाई ज़कर यह अब यह देखें किस फॉर्म में बन चुका है यह आप के पाँ जो फॉर्म बन चुकी यह बन चुकी है डी या दिखल सुरी डी एक्स बाई डी यह यह जो शुर्म आपके पास बन यह बन चुकी है, dx by dy plus px equal to q, बिल्कुल यह form में आ चुकी है, अब हमारे पास जो इसका integrating factor होता है, वो कितना होता है, इसका integrating factor होता है, e की power p dx, यह हुआ करता है, e की power p dy, क्योंकि function का independent variable y है, तो यहाँ पर क्या बनीगी, e की power p dy, तो मैं क्या करूँगा, e की power p की जगे कौन बैठा है, यह बैठा हुआ, y, y upon 1 minus y square, ठीक है ना, और यहाँ पर क्या जाएगा, dy आ जाएगा, यहाँ पर यहाँ आ गया, dy, अब हमें इसको solve करना है, तो कैसे solve करेंगे, देखिए, किस चीज को solve करना है, इस integral को, है ना, e की power में, y upon 1 minus y square, तो हम क्या करते हैं, 1 minus y square को हम t ले लेते हैं, ओके, तो dt, y, dy कर दो, is equal to 1 का कितना हो गया, 0 और इसका कितना हो गया, minus 2y, हमको क्या चाहिए, हमको y, dy चाहिए, तो y, dy, equals to कितना हो जाएगा, minus dt by 2, ठीक है ना, अब इसमें put कर दीचे, तो e की power, देखिए, क्या है, minus है, यह dt, upon में कितना है, 2 है, और नहाँ पे, जो y, dy आया था, इसको अपन ने क्या put कर दिया था, y, dy को हमने put कर दिया था, minus dt by 2, तो minus dt by 2, dt by 2, तो e की power minus, देखिए, 1 upon 2 common, कितना बने गया, dt by 2, ठीक है, मतलब e की power minus 1 by 2, और यह कितना हो गया, log t, ठीक है, e की power, log t, इसको थोड़ा simplify कर लो, तो बहतर रहे यह बन जाएगा, मेरे पास में e की power log t की power minus 1 by 2, मतलब कुल मिला करके, यह कितना आगया मेरे पास, यह मेरे पास आगया, finally, e की e से log cancel हो गया, तो t की power minus 1 by 2 बन चुका है, और t की power minus 1 by 2 को मैं क्या लिख सकता हूँ, t की power minus 1 by 2 को मैं लिख सकता हूँ, 1 upon root t, और हमने t माना क् उसको replace करना पड़ेगा, तो हमने t माना था 1 minus y square, ओके, तो यह आजाएगा, 1 upon under root 1 minus y square, तो कहीं minus sign छोड़ा तो नहीं है, एक चीज़ और देख लो, कहीं नहीं छोड़ा है, तो इसका answer आगा, 1 upon under root 1 minus y square, तो objective नहीं है यह, है ना, तो इसका समाकलन गुडांग पूचा गय इसको देख लीजिए, इस तरीके से इसको हम करेंगे, यह हो गया, चलिए, done, अगले question की और बढ़ते हैं, अगला question क्या है, यह देखिए, अगला question आपसे, question number 4th पूचा गया है, कि i cap, j cap, k cap, j cap, k cap, k cap, i cap, k cap, dot, sorry, dot है बीच में, तो इसको यहाँ पे मैं कर लेता हूँ, तो देखिए, क्या पूचा गया आपसे, देखिए, आपसे पूचा गया है, कि i cap, j cap, k cap, k cap, dot, i cap, k cap, dot, i cap, dot, i cap, dot, j और k का जो cross product होता, वो क्या होता, i cap होता है, फिकर ना फिर j है, j cap है, i और k का कितना होता, i, k की तरफ जा नहीं सकता है, मतला, minus of j आएगा, है न, i, i, k, की तरफ पीछे से घुमेंगा, तो, minus of j, plus, k cap, j, dot, लगा हुए, dot, यहाँ भी लगा, i, और j, कितना होता है, k cap होता है, तो, यह हो गया, 1, यह हो गया, 1, यह हो गया, 1, और यह हो गया, minus 1, और यह हो गया, plus 1, तो cancel हो गया, तो answer कितना है, इसका answer है, plus 1, ठीक न, अग sex की value होगी, यह देखे, अंदर वाली जो चीज़े किती हो जागी, पाइबेट हो जागी, और cost पाइबेट हो कितना होता है, 0, तो correct answers का कितना आ जागा, 0, यह अगला question है, कि अगर A और B परस पर अपवर्जी घटना है, तो A union B कितना होगा, answer होता है, PA plus PB, क्यों, क्योंकि परस पर अपवर्जी घटना हो के लिए, PA intersection B कितना हो जाता है, 0, यहने A और B का जो common होता है, वो क्या होता है, 0 हो जाता है, चले, अगला देखे, फलन, fx equal to sinex, प्रदत अंतराल, फलन, में निरंतर हरासमान है, तो आप इसको एक काम कीजिए, sinex का graph बना लीजिए, उससे यह क्या चीज है, यह आपके पास में है, पाई बाई टू, ओके, और यह क्या आपके पास में, यह पाई बाई टू है, और यह आपका पाई है, इसके बाद में यह है, 3 पाई बाई टू, ओके, तो किस में कह रहा है, निरंतर हरासमान, हरासमान बताना है आपको, तो देख की मदद से कर सकते हो पाइबाइट उसे लेकि थ्री पाइबाइट उसका अंसर होगा चलिए यह भी हो चुका है अगला इन्टीगरेशन का पूरा यहाँ पर questions दिया गया है तो जो सरल है पहले अपन उसको कल लेते हैं देखी formula आपको पता होंगे dx अपन x square minus a square का directly formula यह आता है dx अपन x square plus a square के log of x plus यह आ जाता है ठीक ना x square minus a square का formula यह हुआ करता है okay x by 2 under root x square minus a square minus a square by 2 log of x plus x square minus a square ठेक ना? Yes, तो ये होता है, चलिए, अगला फर्मॉला देखिए, देखिए 10x का इंटिग्रेशन क्या होता है? 10x का इंटिग्रेशन सभी को पता होगा, लॉग 6x होता है, अब देखिए, यहां पर अगला क्वेशन कहा गया है, कि ये इसका आंसर फाइंड करना है, तो मैं त एक लो फार्मुला तो अब लोग जानते होगी कि e की पावर माइनस एक्स का जो integration आएगा वो आएगा निगेटिव e की पावर माइनस एक्स और लिमिट कहा लगा रखी 0 से लेके infinity तो 0 से लेके infinity माइनस एन को बाहर कर दो पहले क्या आएगा e की पावर माइनस infinity माइनस e की पावर माइनस 0 यह हो गया भाई सब तो यह हो गया माइनस बाहर हैं दो e की पावर माइनस infinity मतलब 1 अपन e की पावर infinity माइनस e की पावर minus 0 मतलब 1 अपन e की पावर 0 ओके तो देखी यह कितना हो जागा minus यह हो गया e की power infinity कितना होगा 1 upon infinity मतलब ठीक है 1 upon यह कितना हो गया 1 हो गया तो यह कितना हो गया minus यह हो गया 0 और यह हो गया minus का 1 minus से minus cancel answer कितना हो गया plus 1 हो गया answer का ओके तो इसका answer कितना जाएगा आपका plus 1 हो जाएगा done चली ओके देखे तो इसका जो correct answer हमारे पास निकल करके आ रहा रहा वो कितना आ रहा प्लस वन आ रहा ओकी तो इसका answer क्या होगा इसका answer हमारे पास कितना हो जाएगा प्लस वन चलिए देखे लास्ट question और बचा है तो logically इसका answer तो वैसे देखा जाए तो मतलब बिना ही solve करें क्योंकि एक option बच गया है तो minus 1 होगा बटाईए इसको हम solve करते हैं इस question को पूरे तरीके से कि यह कैसे solve होगा देखते हैं इसको चलिए तो यह हमारे पास में question है ओके माइनस वन से लेकर के टू मॉड ऑक एक्स एक्स अपाउन एक्स ठीक है तो सबसे पहले यहाँ पर आपको मॉड एक्स के definition जानी चाहिए कि जो मॉड ऑफ एक्स इसकोल स्टू होता है माइनस एक्स होता है कब जब एक्स की वैल्यू जिरो से चोटी होती है और प्लस एक्स होता है कब जब एक्स की वैल्यू जिरो से बड़ी होती है तो यहाँ पर जो इंटिग्रेशन है दो पार्ट में टूटेगा एक माइनस टू से लेके जिरो में मॉड एक्स अपाउन ए x और यह आपके पास में कितना मन गया 0 से लेके 1, यह तोट जाएगा x में, यह dx हो गया, आप काट दीजिए इसको cancel कर दिया आपने, तो इसको कितना बन गया, ब्लस वन माइनस जीरो तो यह बचेगा अब चलो इसको सॉल्व करता हूं देखो यह कितना हो जागा यह माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और यह माइनस अंदर रटैक करेगा तो माइनस टू और प्लस वन तो अंसर कितना आ गया minus 1, इस तरीके से जो आपका इसका answer बनेगा, कितना बनेगा, minus 1 जो है, बिल्कुल सही answer है, ठीक है, चलिए, अब देखें, इसके बाद अपना आता है, एक शब्द में उत्तर लिखें, तो आपको लिखना है, cost 15, cost 75, इसकी value आपको लिखनी है, देखो, समझो आप इस बात को, कि ये अपने पास में क्या बनेगा, cost 15 जो है, आप इसको क्या लिख सकते हो, इसको लिख सकते हो, आप cost 90 minus 75, ओके, तो आप इससे लिख सकते हो, देखो कैसे लिख सकते हो, आप इससे लिख सकते हो, cost of 90 minus 75, ओके, और ये आपके पास में cost 75 ही रहन दो, ठीक है, cost 75, इसे आप साइन सेवन्टी फैइष दो और इसे क्या लिख सकते हैं अब इसे लिख सकते हो कर आफ fluid करते हैं इसको कॉस 90-75 कितना हो गया आपका Κrics 90-छीटा को या साइन थीटा मैनस चींच फैब कर दो टीटा होता है यह पर यह आपके पास में कितना है है को यह आपके बास पर आर यहां के साइन रवेंटी? यहां से common लेजिए cost 75 यहां से common लेजिए तो क्या बन जाएगा 1111 और answer कितना आजाएगा इसका 0 तो इसका correct answer क्या है 0 आजाएगा ठीक है ना अगला देखे अगला आपको पूछा जारा है कि x into x minus 1 plus whole power 1 की power किता है 1 by 3 का उच्छ तम 1 मतलब आपको यह जो दिया गया है आपको इसकी maximum value find करनी है थोड़ा इसको मैं zoom करनी हूँ तब मैं solve करूँगा यह लिजी तो आपको इसकी maximum value find करनी है तो चलिए इसको लेके चलते हैं sheet पे solve करेंगे इसको okay question तो ले लिए हमने अब इसको solve करने वाले है यह देखिए question आपके पास में है यह okay x into x minus 1 plus 1 की power 1 by 3 की आपको चाहिए value तो सबसे पहले इसको फलन suppose कर लो y is equal to x आप multiply करतो तो x into x कितना हो गया x square minus x plus 1 whole to the power 1 by 3 okay अब देखिए इसको differentiate कर दो देखिए इसको लो कितना होता है n x की power n minus 1 तो n यह हो जागा x square minus x plus 1 की whole power n minus 1 n minus 1 मतलब 1 upon 3 minus का 1 और इसका differentiation अंदर ही अंदर कर दो कितना हो गया 2 x minus 1 ठीक ना so 1 upon 3 x square minus x plus 1 की whole power 1 upon 3 minus 1 that is equals to 1 minus 3 by 3 that is equals to minus of 2 by 3 तो यहाँ पर आजाएगा minus 2 by 3 और यहाँ पर हो जाएगा 2 x minus 1 ठीक है ना अब देखिए x की जो value आपको दी गई है यहाँ पर आपको कुछ दिया गया है कि x की value 0 से लेके 1 के बीच में दी गई तो मैं better अगर मुझी यह जानना है कि इसकी value कहां से कहां तक लाई कर रही है best रहेगा कि मैं इसको पहले इसको मैं upon में लिख दो तब समझ में आगा कि हो क्या रहा मामला 1 upon 3 देखो यह क्या लिखा है माइनस का 2 by 3 मतलब whole square भी है और power में 2 by 3 तो एक काम करो सब ले तो इसको उपर बना लो 2x minus 1 बैठा हुआ ठीक है 2x minus 1 और नीचे क्या है नीचे है x square minus x plus 1 की whole power अब यह चला गया है 2 by 3 ठीक है कोई दिक्कत नहीं है अब एक चीज़ देखो बच्चों कि अगर यह चीज़ 0 तो हो नहीं सकती है है अपने को मतलब किस से है कि किस point पर maxima minima क्या value मिल रही है तो यह जो चीज़ है इसे अपने को 0 करने से कोई फायदा नहीं है तो maxima और minima के लिए जिसको 0 करेंगे 2x minus 1 को तो 2x minus 1 equal to 0 किया तो 2x equal to कितना आ गया 1 तो x equal to हमाँ पास आ चुका है कितना 1 by 2 x equal to 1 by 2 आ चुका है अब x equal to 1 by 2 है अब यह कह रहा है कि उच्छतम मान ठीक है ना अब यह कहोगे आपकी सरह x equal to 1 by 2 पर जरूरी तो नहीं है उच्छतम है यह एक ही point मिल रहा है तो क्यों हम फालतू मेहनत करें जरूरी है यहाँ पर कि इसी पर उच्छतम आपको मिल जाएगा otherwise आपके सामने क्या रास्ता है अब आप इसके बाद जो है double derivative करोगे यानि कि दोती आपकलच test लगाओगे या परतम आपकलच test लगाओगे तो लगा भी लोगे तो वही answer रहेगा क्योंकि इसमें चार options तो है नहीं न एक ही पूछा गया है one line में कि इसका उच्छतम मान क्या होगा मतलब अपने पास जो point मिल रहा है वो किस पर उच्छतम मान मिलेगा x equal to 1 by 2 पे तो x into मतलब x equal to 1 by 2 पे इसकी value मैं निकालता हूँ ओके तो चलिए निकालता हूँ किस चीच की value निकालनी है x into x minus 1 plus 1 whole to the power 1 by 3 I think यही है चेक कर लें x into x minus 1 plus 1 x into x minus 1 plus 1 whole to the power 1 by 3 बिल्कुल सही लिख रहा हूँ मैं तो आपको value निकालनी है put कर दो यहाँ पे देखो 1 by 2 1 by 2 minus 1 कितना हो तो minus 1 by 2 प्लस का कितना हो गया 1 की power 1 by 3 ओके यह कितना हो गया देखो यह हो गया minus 1 by 4 plus 1 की power 1 by 3 तो 1 minus 1 by minus 1 plus 1 minus 1 by 4 plus 1 यह 4 इदर जाएगा 4 में से 1 गया तो कितना बच गया 3 बटे 4 की power 1 by 3 यही answer आएगा जो अधिकतम मान निकलेगा न वो यही होगा इसको note कर लो 3 बटे 4 की power 1 बटे 3 यही होगा आपका maximum value चली अगले question के ओर चलते हैं यह हो चुका है अगला सवाल करते हैं किसी यदि किसी सार्निक की पंक्ति एस तंब के सभी अभियप सुनो सार्निक कमान शुन होता है बहुत ही simple है answer कितना हो इसका 0 हो जागा सदिस ए के अन्दुस मात्रक सदिस बहुत ही simple है क्या करोगे सदिस मात्रक सदिस निकालने का तरीका a cap equal to सदिस a upon mod कर दो तो यहां पर आ जाएगा answer कितना 2i cap plus j cap plus 2k cap upon में कितना जागा दो दो चार और नौ मतलब 3 हो जाएगा upon में है ना तो इस तरीके से answer जागा आप जानते होगे formula इसका इकाई सदिस निकालने का formula सदिस a upon mod of a चलिए चलिए अगला question है दो बिंदू इतने और इतने मिलने वली रेखाओं कि दिकन पर तो दिकन पर निकालने का तरीका अगला minus पे चला तो a minus 0 पहला आएगा a दूसरा b minus 0 कितना है गभी आएगा तीसरा c minus 0 कितना हैगा c आएगा तो जो दिकन पार्ट बनेंगे वो कितने बनेंगे a b and c चलिए अगला दो घटनाओ e और f को क्या कहते हैं कि अगर p intersection f equal to 0 मतलब दोनों का common point 0 हो चुका मतलब कुछ भी common ना हो ऐसी घटनाओ क्या बोलते हैं ऐसी घटनाओ को बोलते हैं परस पर अपवरजी घटना अगला फलन cost inverse x का प्रांत लिखो प्रांत मतलब की domain तो x की value क्या हो सकती x belongs to r नहीं हो सकता sorry x belongs to minus 1 to plus 1 तो प्रांत लिख लो minus 1 to plus 1 मतलब जो value है x की वो minus 1 से लेके plus 1 तक चल सकती है चलिए बहुत बढ़ी है अगले question क्यों चलते है अगला question क्या कह रहा है यदि फलन f x स y में एक तुलता सम्मन्द है एक फलन है और x में r बराबर e, b fa बराबर f v द्वारा प्रत एक फलन है तो r एक तुलता सम्मन्द है देखो भई आप से कह रहा है कि एक फलन है और F A बराबर F B बिल्कुल सही बात है भई तो लिता समंध होगा सामने समझ में आ रहा है कि दो बिंदू आप ले लो F A तो F A जो होगा खुद के तो बराबर होगा ही कोई बात ही नहीं है दूसरी F A F B के बराबर है तो F B भी किसके बराबर होगा F A के बराबर होगा और अगर दो पॉइंट ले लो F A F B और F B F C तो तीनों आपस में बराबर होगे तो ये बात बिल्कुल सत्य है अगला सेक इनवर्स का जो मुख मान है वो कितना है वो आपको दिया गया 0 से लेके पाई और माइनस पाई बाई टू ठीक है बताना है कि सही एक गलत है चलिए देखे अगला question है sec inverse x की मुख्य शाख्य आपको बतानी है कि sec inverse x की मुख्य साख्य क्या है 0 to pi और except minus pi by 2 बिल्कुल सही है क्योंकि sec की value infinity कहां पे होती है pi by 2 पे तो उसको remove कर दिया गया है चलिए अगला question है परतेक अधिस आविऊ हुक्साम रड़ी होता है तो यह भी बिल्कुल क्या है यह १िकरंड विई होता सथ्य कि प्रतेक अधिस आविः एक विकरन विऊ होता है चलिए अगला question दिखे यहाँ पर पर कहला कि यह संगहाती हा उलकंल समिकन् यह पावर 2 है यह भी पावर 2 है इसके इक्वल में आई थिंक यहाँ पर कुछ होगा तो यहाँ पर इसका आंसर क्या बनेगा यह सत्य नहीं है तो यह असत्य हो जाएगा ओके ठीक ना थोड़ा सा इस क्वेश्चन में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है I think कहीं पर इक्वल यह इस तरफ लगेगा या इस तरफ बीच में कहीं पर इक्वल लगेगा तभी डीववडी एक्स बनेगा तो इसम घाती से मिकण हो जाएगा त्रिबुच की तीन भुजाओं को क्रम में लेने पर उनका सदिस योग शुन होता है यह बात बिल्कुल ही सत्य है कि त्रिबु की ये है हमारा paper number C था set C और set C के हमने questions काफी सारे कर लिए हैं दोस्तों इसके objective question कर लिए हैं अगले वीडियो में मैं आपके लिए लेकर कि आऊँगा इसके subjective question तब तक के लिए बहुत-बहुत धिनवाद नमस्कार